हेलो स्टुदेंस गुड मॉर्णिंग एर्विवन यसरड़े कलके लेक्चर में हमने जो हमारा करन्ट टोपिक चला हुआ है इक्वेशन ओफ मोशन बाई ग्राफिकल मैथड मतलब इक्वेशन ओफ मोशन का डेरिवेशन जो चला हुआ है तो आज हम जो आपकी second equation of motion है जिसको दूसरा नाम हम position time relation भी कहते हैं कहीं न कहीं उसको derive यहाँ पे करेंगे तो इसके लिए हमने क्या किया है कि एक अब्जेक्ट लिया है हमने जो एक distance s को travel कर रहा है time t के अंदर और अंदर यूनिफॉर्म एक्सलेशन मतलब कर रहा है तो उसके लिए हमने एक graph जो बनाया है आपका velocity time graph बनाया है x-axis पे हमने time लिया है second के अंदर और vertical जो एक्सी है आपका y-axis उसके हमने velocity लिया है meter per second के अंदर अगें जो आपका object है वो हमने एक 0 की वजाए कुछ sum other quantities है like other value से initial value कुछ ना कुछ दी है 0 की अलावा उसको तो वहां से object चलना शुरू करेगा uniform motion को करता हुआ b point तक जाएगा तो a point से b point तक uniformly वो move कर रहा है तो a point पे initial velocity u थी object की b point पे final velocity v है and from o to a initial velocity u है c to b final velocity v है और from point d to b change in velocity आपका जो रहेगा तो करना क्या है आपको कि कहीं न कहीं जो object a से b तक move कर रहा है तो यह कितना distance को cover कर रहा है a to b तक हमें यह find out करना है तो उसके लिए हमें क्या करेंगे जो area under the curve है यह जो area है under the curve that is o a b c o a b d c b कह सकते हो o a b c के अंदर जो area आएगा वो कहीं न कहीं object के distance को measure करने में हमारी help करेगा तो देखे इसके लिए हमने क्या किया the distance traveled by the object is obtained by the area enclosed within the o a b c under velocity time graph कि जो distance traveled किया है object ने वह हम क्या है जो area enclosed हो रहा है o a b c के अंदर o a b c के अंदर यह जो complete area आ रहा है यह जो complete area आ रहा है तो उसके लिए हमने क्या किया कि जो हमारा s a s हमारा यहां पर distance है तो distance कितना रहेगा equals 2 होगा area of a b c के area केे equal रहेगा तो o a b c में क्या है हमारे पास एक rectangle है o a d c o a d c हमारे पास rectangle है और a d b हमारे बी हमारे पास ट्राइंगल a b d में बता दिया a dc यह रेक्टेंगल आपका और a d d आपका यह ट्राइंगल है तो अब देखिए area होता है जो आपका rectangle का वो क्या होता है अप एरिया जो rectangle का है वो है a into b हम कहते हैं कि मतलब o a into o c जो है वो ए रेक्टेंगल का एरिय आजाएगा ये side इंटू में ये side और जो आपका triangle है right देखे right angle triangle है तो इसका area क्या हो जाएगा half of base ad into perpendicular that is bd तो half of ad into bd आपका triangle का area आजाएगा तो हमने वो लिख लिए s equals to o a into oc plus half of ad into bd अब हमें करना क्या है O A, O C, A D और B D की value देखनी है तो देखिए वई O A की value जो है जैसे कि मैंने बताया था initial velocity U के equal है जो O C है आपका O C time T के equal है A D आपका again A D भी time T के equal है and the last one is B D B D क्या है आपका change in velocity और change in velocity हमने कल भी find out किया था A into T के equal आया था तो वो चीज़े हम यहां पर use करने वाले हैं मैं लिखा भी है putting O A equals to U O C and A D equals to T and B D equals to A T तो जब इस चीज़ को हम इस formula के अंदर इनकी values को put करेंगे तो हमार पास S की value U T plus half of T into A T that is equals to S equals to U T plus half of A T square आ गई तो यह आपकी second equation of motion है अगर आप previous lecture के अंदर जाके देखें जो तीन equation of motion थी उसके अंदर यह हमारी second equation of motion रहेगी तो यह हमारा equation of motion के अंदर last topic है जो की है आपका equation for position velocity relation जिसको हम third equation of motion भी कहते हैं उसका other नाम है position velocity relation तो इसके लिए भी हमने क्या किया एक velocity time graph जो की हमने यहाँ पे बनाया था यही velocity time graph आपका third equation of motion के लिए भी रहेगा तो मैंने दोबारा इसलिए नहीं बनाया क्योंकि same graph को हम वहाँ पर use करने वाले हैं तो from velocity time graph distance s traveled by the object in time t moving under uniform acceleration a is given by the area enclosed within the trapezium oabc under the graph मलग क्या कह रहे है जो हमारे velocity time graph है यह वाला velocity time graph है इसके अंदर जो distance s जो travel किया है object ने time t में under uniform acceleration a वो किस से find out करेंगे हम जो oabc के अंदर जो graph है या फिर जो area है इस graph में oabc के अंदर जो area है and closed है उसको find out करेंगे तो हमारे पास जो distance है वो आ जाएगा अब देखिए second equation में तो हमने क्या किया था कहीं ना कहीं इस figure को split कर लिया था दो हिस्सों में rectangle बना लिया था लेकिन वैसे oabc जो यह आपकी figure है यह trapezium की figure है तो अब यहां पे हम trapezium का जो area है उसका formula जो होता है उसको हम use करेंगे ना कि rectangle और triangle के लिए क्योंकि हमें अलग equation वो motion निकालनी है तो उसके लिए हमने क्या किया distance हमारा equals to area of trapezium oabc के equal हो जाएगा that is और जो trapezium का area का formula होता है वो होता है sum of parallel side into जो हमारी longer side है other side है divide by two that is sum of parallel side parallel side होती है यह वाली तो oa plus bc into height divide by तो height क्या है oc के equal है या फिर perpendicular भी कैसे तो perpendicular भी यहाँ पे oc रहेगा तो perpendicular divide by two तो oa plus bc into oc divide by two oa और bc आपकी parallel side है oc जो है perpendicular है divide by two अब यहाँ पे oa की value देखिए oa की value क्या है initial velocity u के equal है bc आपका final velocity v है oc आपका t है तो यह values हम यहाँ पे जो formula है हमारा s के जो values है उसके अंदर substitute करेंगे तो substituting o equals to u bc equals to v and oc equals to t we get इसके अंदर हम यह तीनों value इस equation के अंदर put करने वाले हैं तो s becomes u plus v into t divide by two तो यहाँ तक हमें मिल गया है अब हम क्या करेंगे जो आपकी first equation of motion थी थोड़ा याद करने कोशिस कीजिए वो थी आपकी v is equals to u plus a t तो उसका हमने लिया है वहां से हम t की value यहाँ पे find out करेंगे तो t की value जो है यहां से हमें u इस तरफ आजाएगा v minus u और a से divide हो जाएगा तो v minus u by a हमारे बास t की value आजाएगी तो t की इस value को हम s की value के अंदर जो s वाली equation है हमारी equation number third है उसके अंदर हम t की जगए इस value से t को replace कर देंगे तो हमारे पास जो next जो form बनेगी s की वो क्या बनेगी s equals to equation के अंदर u plus v divided by 2 into t की जो value है वो है आपकी v minus u divided by a अब देखे u plus v को हम v plus u भी लिख सकते हैं कोई फरक नहीं पड़ेगा तो यहाँ पर v plus u into v minus u divided by 2a यह हमारे पास कहीं न गहीं equation बन गई है अब देखें यहाँ पर तो इस जो है हमारे पास relation आया है इसको solve करने के लिए आप multiply का use भी कर सकते हैं नहीं तो हम direct mathematics के अंदर identities आ आने वाली हैं आपने पहले भी पड़ा होगा 8th class में भी तो a plus b into a minus b identity होती है इसकी simple simplification होती है a square minus b square के equally हो जाता है तो हमने इसको use किया है तो जब इसको simplify करेंगे हम तो हमारे पास आ जाएगा s equals to v square minus u square divided by 2a अब 2a को हम left hand side ले जाएगे तो 2as बन जाएगा आपका 2as equals to v square minus u square तो यह आपकी third equation of motion बन जाएगी अगर आप remind करोगे तो v square minus u square equals to 2as यह मैंने आपको third equation of motion बताई थी तो students यहाँ पे आपका जो second last topic था इस chapter का जो कि equation of motions using graphical representation उनका derivation था वो आपका और हो चुका है I think आपको इस समझ में आया होगा आप तक जो भी हमने किया है क्योंकि उसके बाद देखें बहुत छोटा सा topic आपका uniform circular motion वह हम कल करने वाले हैं और साथ ही में आपके जो textual questions remaining है इस chapter के उसको हम करने वाले हैं उसके बाद exercise करेंगे फिर आपका यह first chapter कहीं नहीं ओपर हो जाएगा तो students थोड़ा ध्यान से कीजेगा क्योंकि derivation देखिए आसान है आपको देखने में लगएगा बहुत बड़ा है कैसे होगा बहुत आसान चीज़े हैं अगर समझखे करोगे आपको नहीं समझा रहा बार बार लेक्चर को देखिए आपको समझ आएगा So Thank you students